नमस्का साथियों स्वागत है आपका MNP Knowledge School में पूरी दुनिया इस समय कोरोना वाइरस के संकट से जूज रही है हमारा देश भी कोरोना वाइरस से लड़ने के लिए प्रतिबद्ध है और सारे जरूरी कदम उठाए जा रहे हैं इसी सिलसले में प्रधान मंत्री श्री नरें यह बताई और फ्यूचर में आपको क्या-क्या ध्यान रखना है इसकी भी जानकारी दी अगर आप में से कोई भी साथी उस संभुदन को नहीं सुना है तो उपर आई बटन में हमने लिंक दे दिया है आप जाकर PM मोधी के भासड की हर एक चीज की जानकारी प्राप्त कर सक सकते हैं आज इस वीडियो में हम आपको बताएंगे जनता कर्फ्यू के बारे में जनता करफ्यू क्या होता है प्रधान मंत्री ने जनता कर फ्यू क्लिए क्यों बोला है और य unveil के से लागू होगा तो आईए वीडियो शुरू करते हैं और इस से पहले अगर आभी तक प्रधान मंत्री ने भारतिय जंता से जंता कर्फ्यू की मांग की है। प्रधान मंत्री ने सभी देशवासियों से कहा कि 22 मार्च को शाम पाँच बज़े ताली या थाली बज़ाकर साइरन बज़ाकर अपने जितने भी वरकर्स हैं, डॉक्टर्स हैं, नर्स हैं, एरपोर्ट स्टाफ हैं और भी तमाम जो फूड डिलिवरी, होम डिलिवरी वाले जो भी लोग हैं, जो हमारे आपके सेवा के लिए 24 घंटे लगे हैं, उनको धन्यवाद किया जाएं। अपना कर्तब निभाएं, क्योंकि जितना जादा वो सोशल आइसोलेशन में रहेंगे, सोशल डिस्टेंसिंग बरकरार रखेंगे, आम जनता आम पबलिक में घुलेंगे मिलेंगे नहीं, उतनी जल्दी कोर्ना वाइरस के संकट से निजाद भी मिल जाएगा। जनता कर्फ्यू हमें आने वाले चुनोति के लिए तयार करेगा, और साथी साथ प्रधान मंत्री मोधी ने जो स्टेट गवर्मेंट है, उनसे भी आगरह किया है कि वो जनता कर्फ्यू का पालन कराएं। 22 मार्ज को प्रधान मंत्री ने शाम को पाँच बजे स्थानिय प्रसासन से भी आगरह किया है कि वो साइरन बजा के सभी को इसके बारे में बताएं। जनता कर्फ्यू दुनिया को दिखाएगा कि हम इस वाइरस से लड़ने के लिए कितने तैयार हैं। और साथी साथ प्रधान मंत्री ने ये भी कहा कि एक व्यक्ति अन्य दस लोगों को जनता कर्फ्यू की जरूरत के बारे में भी बताएं। साथी साथ 22 मार्च का दिन हमारे लिए टेस्ट है, एक इंपॉर्टेंट दिन है, जिस दिन हमारी तैयारी का जायजा मिलेगा, साथी साथ आप सभी से हमारे चैनल की तरफ से अनरोध भी हैं। कि 22 मार्च ही नहीं, जब तक ये कोरोना वाइरस का संकट पूरी तरीके से खतम नहीं हो जाता है, अन्नेसेसरी बाहर ना निकलें, लोगों से ना मिलें, पार्टी या कोई भी ऐसी आउटिंग जो जरूरी ना हो उसको अवाइड करें, क्योंकि फ्रेंड्स अगर आप सुर कालना वाकई मुश्किल होगा, तो अभी वक्त है, आप सभी जब तक बहुत जरूरी ना हो, घर से बाहर ना निकलें, और सोशल आइसोलेशन में रहने की कोशिश करें, आप सभी सेफ रहें, आपका परिवार सेफ रहें, और कोरोना वार्यस की लड़ाई को हम जल्दी जी कि लो और को आपुदी, और क慌 500, आप सेफ इस भालिण के लोगए श्यूरी खी यह जिल्दी है, आपका दोल्दी में रहें, औरस कम पलोगां जे जो तक जिल्दी ज fot।षदी में इसी को हुआूंचा है, और सब्स्स्ता कमें जोब।थेैस एसे जोज़ड है, उसरे कम प